हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? आपका स्वागत है आपके अपने favourite gaming YouTube channel game definition में। और देखो, आज हम एक बार फिर से आ गए हैं अपने Rope Hero Vice Town में। और जैसा कि आपने मुझे पिछली वीडियो में कहा था कि Rope Hero भाई, तुम mini Arena वाले मिशन को पूरा करो और वहां से स्पेशल वाली ड्रेस भी लेकर आओ। तो देखो आज मैंने कौन सी ड्रेस पहनी हुई है। जी हाँ, ये वही mini Arena वाली ड्रेस है और इस वाली ड्रेस के लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तों जल्दी से लाइक वाले बटन को दबा दो ना। और अगर आप जानना चाहते हो कि इस ड्रेस में क्या-क्या खास बात है तो वीडियो में बने रहिए। और अब हम जल्दी से चलते हैं हमारे प्यारे राज दुलारे टिप्सन दादा के पास, क्योंकि मैं बहुत टाइम से arena वाले गुंडों से ही लड़ रहा था, इसलिए उनसे मिल नहीं पाया। अरे टिप्सन दादा, मैं आ रहा हूँ। और ये हमने खोला अपना पैराशूट। फ्रेंड्स, आज तो टिप्सन दादा हमें देखकर एकदम भौचक्के रह जाएंगे। मुझे तो लगता है शायद वो हमें पहचान भी ना पाए। और लो भाई, हम तो पहुंच भी गए। अरे टिप्सन दादा, क्या हाल चाल है?
ओए कौन हो तुम?
टिप्सन भैया, मैं हूं आपका प्यारा Rope Hero.
नहीं, मैं नहीं मानता।
अच्छा भैया, ये बताओ कि मैं आपको कैसे विश्वास दिलाऊं कि मैं ही Rope Hero हूं?
चल मेरे बारे में कोई ऐसी चीज बता दे जो कि टॉप सीक्रेट है, तो मुझे भरोसा हो जाएगा कि तू Rope Hero है।
भैया, आप गुलाबी रंग की चड्डी पहनते हो ना, वो भी फूलों वाली?
ओ तेरी की, ये तुम क्या बोल रहे हो? ये तो मेरा सबसे बड़ा टॉप सीक्रेट था, तुमने इसे सभी व्यूअर्स को बता दिया। अब तो मुझे शर्म आ रही है।
ओहो टिप्सन दादा, शर्म छोड़ो और ये बताओ मेरी ये नई ड्रेस कैसी लग रही है?
ड्रेस तो एकदम मस्त है, जबरदस्त है। तुझे कहाँ से मिली मुझे भी बता दे, मैं भी ले लूंगा।
टिप्सन दादा, इसे लेने के लिए खून पसीना एक करना पड़ता है। और क्या आपको पता है, ये ड्रेस लेने के लिए मैं mini Arena में इतना खेला इतना खेला कि मेरी उंगलियों में छाले पड़ गए।
अच्छा, इसलिए तो वाइस टाउन में इतने दिनों से नजर नहीं आ रहा था। चलो छोड़ो इन सब बातों को, आज शाम को तो मैं भी जाऊंगा arena में और वहां जाकर बिग बॉस का धूल चटा दूंगा और फिर मेरे पास भी होगी ऐसी खूबसूरत ड्रेस।
अरे भैया, ऐसी गलती भूल कर भी मत करना। क्या आपको याद नहीं पिछली बार जब बिग बॉस ने आपको पटक पटक कर पीटा था और वहां पर मैं आपको बचाने आया था?
Rope Hero, मुझे याद दिलाने के लिए शुक्रिया। अब मैं नहीं जाऊंगा arena में। अच्छा मेरी छोड़ो और ये बताओ कि तुम्हें इस ड्रेस को लेने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़े?
ये तो भैया बहुत ही लंबी कहानी है।
छोटे, इतनी लंबी कहानी का टाइम नहीं है, तो थोड़ा शॉर्ट में बता, क्योंकि कल सुबह मुझे पनवेल निकलना है।
भैया ये बात है बहुत पुरानी, जब आपकी ग्रैनी भी सुनती थी दादी नानी से कहानी, और उस वक्त मेरे पास सिर्फ एक साइकिल ही थी और कुछ फटे पुराने कपड़े। उस वक्त मुझे किसी ने बताया कि नई ड्रेस तो arena में ही मिलेगी, इसलिए मैंने आव देखा ना ताव और सीधा साइकिल लेकर घुस गया बिग बॉस से लड़ने के लिए।
कौन हो तुम और यहाँ क्या लेने आए हो?
अरे अंकल, मैं लो फीलो हूँ और यहाँ पर एलिना वाली ड्रेस लेने आया हूँ।
ओए बच्चे, वो ऐसे नहीं मिलती, उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
जल्दी बताओ कैसी मेहनत करनी है, मैं तैयार हूँ।
उसके लिए तुम्हें बदबूदार ज़ॉम्बीज की फौज से लड़ना होगा।
ओके तो मैं तैयार हूँ, मगर मुझे वो कहाँ मिलेंगे?
ज़ॉम्बीज से लड़ने के लिए राइट वाले गोले में जाओ।
किसका राइट अंकल, मेला या आपका?
अरे पागल, मेरा नहीं तुम्हारा राइट।
ओके एलिना वाले अंकल, अब मैं जल्दी से ज़ॉम्बीज को बुला लेता हूँ। आ जाओ ज़ॉम्बीज, मेरी नई ड्रेस लेकर जल्दी आओ।
अरे अरे एक सेकंड Rope Hero, फिर तो ये ड्रेस तुम्हें बहुत ही आसानी से मिल गई होगी।
अरे कहाँ भैया, वो ज़ॉम्बीज तो जहरीली गैस के गुब्बारे फेंक कर मेरी पुंगी ही बजाने वाली थी।
फिर क्या हुआ छोटे?
भैया फिर मेरी आता माची सटक ली और मैंने उन ज़ॉम्बीज को रॉकेट लॉन्चर से मारा, फ्लेम थ्रोवर से मारा, ग्रेनेड से मारा और उसके बाद फ्रीजर गन से भी मारा।
फिर तो तुझे ये ड्रेस मिल ही गई होगी।
अरे कहाँ भैया, मैंने उन्हें फिर दोबारा रॉकेट लॉन्चर से मारा, फ्लेम थ्रोवर से मारा, ग्रेनेड से मारा और उसके बाद फ्रीजर गन से भी मारा और देखो उसके बाद मुझे ये ड्रेस मिल गई।
Rope Hero, तुम तो मेरे साथ धोखा कर रहे हो, ये तो वो वाली ड्रेस है ही नहीं।
अरे भैया रुको रुको, उसके लिए मैंने ज़ॉम्बीज को दोबारा रॉकेट लॉन्चर से मारा, फ्लेम थ्रोवर से मारा, ग्रेनेड से मारा और उसके बाद फ्रीजर गन से भी मारा और देखो उसके बाद मुझे ये ड्रेस मिल गई।
वाह छोटे, ये तो बड़ा ही आसान है।
Game Definition, तुमने सबसे पहले arena को कंप्लीट करके ये खास ड्रेस ले ली है, इसके लिए तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब तो पार्टी होनी चाहिए।
हाँ हाँ जरूर जरूर।
छोटे, ये सब तो ठीक है, मगर उसके बाद तूने क्या किया?
करना क्या था टिप्सन दादा, मैं वहां से बाहर निकला और अपनी साइकिल को लेकर आपके पास भगाता हुआ आया हूं।
वाह छोटे वाह, ये तूने बड़ी अच्छी बात करी जो मेरे पास आ गया। और अब तो मुझे तेरी इस खास ड्रेस का पूरा इतिहास समझ आ गया है। अब जरा ये तो बता दे, इस ड्रेस में स्पेशल बात क्या है?
टिप्सन दादा, इस ड्रेस में एक दो खासियत नहीं बल्कि इतनी सारी खासियत है। इसमें ये भी है, इसमें वो भी है।
छोटे, मगर कहना क्या चाहते हो, थोड़ा धीरे धीरे बताओ, क्योंकि तुम्हारी बातें मेरे सिर के ऊपर से जा रही है।
रुको भैया, मैं आपको अभी करके बताता हूँ। देखो भैया, इस ड्रेस को पहनने के बाद अब मैं पहले वाला Rope Hero नहीं रहा, अब तो मैं हवा से भी तेज दौड़ता हूँ। और ये देखो, पुराने वाला Rope Hero तो अभी तक नहीं पहुंचा। हे, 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 मेरी भी रेस पूरी हो गई। देखो दोस्तों, arena वाली ड्रेस की वजह से हमने रेस को कितना जल्दी पूरा कर लिया। और अब मैं आपको दिखाता हूँ ड्राइविंग स्किल। तो चलो जल्दी से गाड़ी में बैठ जाती है।
गेट सेट गो।
ये चली हमारी गाड़ी। देखते हैं दोस्तों, ये नई arena वाली ड्रेस की वजह से हमारी गाड़ी की स्पीड में कुछ फर्क आएगा या नहीं। अभी तक तो ऐसे लग रहा है कि हमारी पहले वाली गाड़ी ही फर्स्ट आएगी। और लीजिए, ये तो पहुंच भी गई। और देखो, दूसरी गाड़ी तो कितनी देर बाद आई है। मतलब कि दोस्तों, arena वाली ड्रेस की वजह से हम तेज दौड़ भी सकते हैं और तेजी से गाड़ी भी चला सकते हैं। और आओ अब देखते हैं कि हम arena वाली ड्रेस की वजह से कितना ज्यादा ऊंचा कूद सकते हैं। ओहो दोस्तों, हम तो छत तक पहुंच गए। आओ एक बार दोबारा से जंप लगा कर देखते हैं। वाह भाई वाह, इस arena वाली ड्रेस को पहनकर तो हम और भी ऊंचा कूद सकते हैं। और हाँ भैया, इस ड्रेस को पहनकर हम और भी ज्यादा तेजी से स्विमिंग कर सकते हैं।
बस कर Rope Hero, अब मैं तेरी स्विमिंग देखने के लिए पानी के पास नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे पानी से डर लगता है। और तुझे पता है, मैं पिछले पांच साल से नहीं नहाया। और छोटे देख ले, अगर कोई जुगाड़ लगाकर मुझे भी ये ड्रेस मिल जाए तो।
हाँ हाँ टिप्सन दादा, जाओ और arena में कठिन परिश्रम करो। और भैया, अगर आप बिग बॉस के मुंह से बच गए और ज़ॉम्बीज ने अगर आपको कच्चा ना खाया तो आपको भी ये वाली ड्रेस मिल जाएगी। ओके तो भैया, अब मैं अपनी साइकिल पर जाता हूँ। Bye bye.
छोटे, साइकिल पर क्यों जाता है?
तो आप बताओ भैया, मैं किस पर जाऊं? आपके कंधे पर बैठ जाऊं क्या?
Rope Hero, तूने इतनी स्पेशल ड्रेस को ले लिया और अब तू साइकिल पर जाएगा, ऐसे अच्छा नहीं लगेगा। ऐसा कर, तू जल्दी से जेट बन जा और हवा में उड़ जा।
और यार जब वीडियो इतनी दमदार है तो इसकी एंडिंग भी तो दमदार होनी चाहिए ना।
ओके टिप्सन दादा, जैसा आपका हुक्म, और ये हम चले। तो दोस्तों अगर आपको आज वाली वीडियो देखकर मजा आया है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में दो हार्ट ड्रॉप कर दो, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी और भी दमदार वीडियो लेकर आऊं। और क्या आपको पता है मुझे ये वाली वीडियो बनाने में पूरा एक महीना लगा, तो क्या आप एक सेकंड निकालकर इसको लाइक नहीं कर सकते? और सबसे जरूरी बात दोस्तों, अगर अभी तक किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो जल्दी से सब्सक्राइब वाले लाल बटन को दबाकर Game Definition फैमिली का हिस्सा बन जाओ, क्योंकि अब आपको जल्दी जल्दी ऐसी ही और भी धमाकेदार वीडियोस देखने को मिलती रहा करेंगी। और दोस्तों अब आपने इस वीडियो को देखकर मजे तो कर लिए, लेकिन आपके दोस्तों का क्या? तो ऐसा करो उनको भी ये वीडियो शेयर कर दो, जिससे वो भी इस शानदार वीडियो का मजा ले पाएं। तो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।